हेलो एवरीवन, मैं हूँ बीना और टेंगे किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे खर्बुजे के फेक्टने वाले पाट से एक नई रेसिपी जो बहुती डिलीसियस है और बहुती आसान है ये रेसिपी बहुती जल्दी बन के तयार होती है और मज़े की बाद तो ये है कि इसमें बहुती कम इंग्रिडेंस लगते है अक्सर हम घर्मी के सीजन में खर्बुजे को घर्बे लाते है और वो घर्मी में आसानी से मिल जाते है तो आप खर्बुजे के फैकने वाले पाट को बीना फैके इसे नई रेसिपी में घर पे जरू ट्राइ कीजिए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये तो शेर कीजिए कॉमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो आएए अब हम नई रेसिपी बनाना शुरू करते है इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो खर्बुजा वर्नफोर चुटा चम्मा चाट वसाला पावडर एक बड़ा चम्मा शक्कर और आधा नीमबू और कुछ आइस क्यूब और एक लास थंडा पानी तो आएए हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते है सबसे पहले हमाँ खर्बुजे को बीच मैं से काटेंगे और खर्बुजे के 2 एकवल पाट करेंगे मैंने दोनों खर्बुजों को बीच में से काटके तयर कर दिया है अब हम चम्मच की सहायता से खर्बुजे के जो बीच वाला पाट है इसे निकालेंगे हम ये वाला जो पाट होता है इसे खाते और ये बीच होते हैं उसे हम फैक देते तो इसे हम क्या करेंगे निकाल के किसी बर्तन में डाल देंगे मैंने दोनों खर्बूजे में से खर्बूजे के बीच को निकाल के तयर किया है अब हम इसमें चीनी को डालेंगे चाट मसाला मैंने आधा नीमू जो काटके लिया हुआ था उसका जूस निकाल के तयार किया है तो अब हम नीमू का जूस डालेंगे एक ग्लास ठंडा पानी डालेंगे अब हम हैंडिक की साहे तोपे इसे ब्लेंड करेंगे प्रेंड करेंगे नहीं कि यहां आपशे तरह से बसटी कि िलिए थाइक चीज जूस बनके तय्यार हैly अब श्राण के लिए ज्यूस को दॉँ शाने के लिए य। जूस को दालकर के चाहन है देखिए जूस ठानके तयार है जूस को हमने इसलिए छाना था कि ताकि इसमें कोई बीज रह गया हो तो वो निकल आए जूस को हम serving glass में sir करेंगे मैंने यहाँ पे serving glass लिया है इसमें हम दो ice cube डालेंगे और आप हम जूस को डाल देंगे मैंने जूस को serving glass में निकाल लिया है जूस पीने के लिए तयार है आप इस recipe को घर पे ज़रो try कीजिए और मुझे comment में feedback दिजिए कि आपको रेसिपी कैसी लगी देखा ना खर्बूजी के बीज से हमने एक नई रेसिपी बना के तयार की है खर्बूजी के बीज है वो फाइदा मन रहती है वो बहुत ही हेल्थ के लिए अच्छा रहता है अक्सर हम खर्बूजी के बीज को मार्केट से खरित के लाते हैं तो आप इस खरबूजी के बीज को फैके मत और इस रेसिपी से जरूराई कीजिए और मुझे कॉमेंट में फिड़बेक दीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगे दुबारा फिर मिलेंगे तब तक लिए थेंक्यू बाई